नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। साल का आखिरी और दूसरा सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है आश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या को। ये सूर्य ग्रहण हालाँकि भारत में दिखाई नहीं देगा, लेकिन इस ग्रहण का प्रभाव सभी राशियों पर ज़रूर पड़ेगा। 14 अक्टूबर को लगने वाला ये सूर्य ग्रहण कन्या राशि में लगेगा और चित्रा नक्षत्र में। तो चलिए समझते हैं विस्तार से तमाम राशियों पर इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है। शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष राशि वालों, आपके लिए ग्रहण बहुत अच्छा नहीं है। आपको क्रोध, आवेश के अतिरेक से बचना होगा, आत्मसंयत रहना होगा। हालाँकि अपनों का सपोर्ट मिलेगा, लेकिन किसी से बेवजह का विवाद मत कीजिएगा। कूल रहिए। इनकम हालाँकि बढ़ेगा, धन के मामलों में आप लकी रहेंगे, इस मामलों में भाग्यशाली हैं। तो मन की थोड़ी समस्या है, उससे बचने के लिए नमः शिवाय का जप ग्रहण के वक्त करें तो आपके लिए उत्तम रहेगा। वृषभ राशि, वृषभ वालों, थोड़ा सा मन की जो शांति है आपको खोती हुई नजर आएगी, यानी मन अशांत रहेगा। धैर्यशीलता बनाए रखने की आवश्यकता होगी और किसी मित्र से कारोबार का प्रस्ताव आपको मिल सकता है। हालाँकि कारोबार में वृद्धि होगी, कारोबार के मामलों में आप लकी हैं। बस थोड़ा धैर्य बनाए रखें और मन को बेहतर बनाने के लिए ग्रहण के वक्त गायत्री मंत्र का जप करें, अच्छा रहेगा। मिथुन राशि, आपके लिए ग्रहण अच्छा है क्योंकि आत्मविश्वास तो भरेगा, आपका पारिवारिक जीवन भी बेहतर रहेगा। अगर आप जॉब करते हैं तो आपके सीनियर का, जूनियर का, सबका सपोर्ट मिलेगा। तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे और आपके कार्य क्षेत्र में वृद्धि भी होगा। लेकिन अपने स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखने की आपको आवश्यकता है, आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते। तो अपने स्वास्थ्य का जितना ध्यान रखेंगे उतना अच्छा है, बाकी मामलों में उत्तम है। ये ग्रहण ग्रहण के वक्त ओम आदित्याय नमः का जप कर सकते हैं या फिर आपने कोई गुरु दीक्षा ली है तो वो मंत्र भी जप कर सकते हैं, उत्तम रहेगा। कर्क राशि, आपके लिए भी ये ग्रहण बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन एवरेज है। धार्मिक स्थान की यात्रा के योग बनेंगे या धार्मिक कार्य करते घर में ही नजर आएँगे। धर्म कार्य में रुचि बढ़ेगा। माँ के स्वास्थ्य का थोड़ा ख्याल रखने की आवश्यकता होगी। हालाँकि आपका इनकम बढ़ेगा, लेकिन आत्मविश्वास को भी बढ़ाना होगा क्योंकि थोड़ा सा आत्मविश्वास, कॉन्फिडेंस आपका डगमग करते हुए दिख रहा है। तो आत्मविश्वास को बेहतर बनाना है। ग्रहण के वक्त हनुमान चालीसा का पाठ जरूर कीजिएगा, उत्तम रहेगा। सिंह राशि, सिंह वालों, थोड़ी बहुत मन की समस्या हो सकती है, संयम से काम लें।
धैर्यशीलता बनाए रखने का प्रयास करें। अगर आप नौकरी करते हैं तो अफसरों का सपोर्ट मिलेगा, आपका इनकम बढ़ेगा। थोड़ा सा रहन सहन कष्टमय हो सकता है, इसका भी आपको ख्याल रखने की आवश्यकता है। और सबसे बड़ा है कि इस समय नौकरी करते हैं तो सीनियर जूनियर सबका सपोर्ट मिलेगा, धन आ रहा है। तो धन के मामलों में आप लकी हैं, लेकिन आपके राशि के स्वामी को ग्रहण लगेगा तो थोड़ा सा ध्यान बनाए रखना है चारों तरफ, थोड़ा कष्ट तो है, ख्याल रखिए। और ग्रहण के वक्त जितना ज़्यादा हो ओम आदित्य नमः का जप करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। कन्या राशि, कन्या वाले जो विद्यार्थी हैं, पढ़ाई लिखाई में रुचि बढ़ेगी, आपका मान सम्मान बढ़ेगा और साथ ही दाम्पत्य जीवन में सुख बढ़ता भी दिखेगा। तो कन्या वालों के लिए अगर आप जॉब करते हैं तो कोई अतिरिक्त जिम्मेदारी मिल सकती है, तैयार रहे। हालांकि कारोबारियों के लिए भी अच्छा वक्त है, क्योंकि कारोबार में वृद्धि होगा, आपका पारिवारिक जीवन भी उत्तम रहेगा। आपको ग्रहण के समय जितना ज़्यादा हो गायत्री मंत्र का जप करना चाहिए, ताकि सही समय पर आप सही डिसीजन ले पाएँ। पर जो विद्यार्थी हैं उनके लिए ज़्यादा अच्छा वक्त है, तो आप लकी हैं, पढ़ाई पर फोकस बनाए रखें। तुला राशि, आपका आत्मविश्वास उत्तम है, मित्रों का भी सपोर्ट मिलेगा, खासकर कारोबारी हैं तो कारोबार में वृद्धि होगा, इनकम के साधन बढ़ेंगे और यहाँ तक कि सरकार से भी लाभ होगा, शासन सत्ता का सपोर्ट मिलेगा। इस समय थोड़ा खर्चा बढ़ा हुआ है, पर सुख के साधनों पर बढ़ेंगे तो उतना टेंशन नहीं है। जो व्यापारी भाई हैं उनके लिए बहुत अच्छा है, चारों तरफ नज़रें बनाए रखें, कोई भी मौका हाथ से छूटना नहीं है। दोस्तों के सपोर्ट से भी बहुत कुछ बेहतर होता दिखेगा, क्योंकि इसमें आपका आत्मविश्वास, कॉन्फिडेंस बढ़िया है तो सब बढ़िया होगा। वृश्चिक राशि, थोड़ा सा मन की अशांति है, संयम से रहिएगा, बातचीत में संतुलन रखें। हालांकि कारोबारी हैं, कार्यों में मन लगेगा, आपका कारोबार में वृद्धि होगा, माता पिता का सपोर्ट मिलेगा और स्वास्थ्य भी ठीक है, लेकिन फिर भी अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। और ग्रहण के वक्त राम रक्षा स्रोत का पाठ कीजिएगा या सुनिएगा, आपको अच्छा फील होगा। खासकर कारोबारी जो लोग हैं उनके लिए ज़्यादा अच्छा वक्त है, क्योंकि कारोबार में वृद्धि भी होगा, मन भी लगेगा और धन भी आएगा और माता पिता का भी प्रेम मिल रहा है, तो आप लकी हैं। धनु राशि, आपके लिए ग्रहण अच्छा है, शुभ है, क्योंकि मन की शांति प्रसन्नता बनी रहेगी, आपकी वाणी में मधुरता है, थोड़ा बहुत कारोबार में वृद्धि होगा, लेकिन लाभ भी बढ़ेगा। कार्य क्षेत्र में जो भी मुश्किलें थी, समस्याएं थी, वो समाप्त होने की पूरी संभावना इस समय बनेगी। तो आपके लिए कार्य क्षेत्र में नज़रें बनाए रखें, बहुत सारे मौके आपको बढ़िया बढ़िया मिलेंगे, फ़ायदा उठाना होगा। और वाणी का प्रभाव चूँकि बढ़ा हुआ है तो वाणी से सफलता है। वाणी का जादू चलाइए और सफलता को प्राप्त कीजिए। मन में भी शांति प्रसन्नता आपकी बनी हुई है, चीज़ें बिल्कुल आपके पक्ष में है। क्या करेंगे ग्रहण के वक्त? गायत्री मंत्र का जप कीजिएगा, आपके लिए अच्छा रहेगा। मकर राशि, आपका मन प्रसन्न रहेगा, आपका आत्मविश्वास भी बढ़ा रहेगा। जो लोग कारोबारी हैं, कारोबार में वृद्धि होगा। वाहन सुख बढ़ने के भी योग है। लाभ तो बढ़ेगा ही, कार्य क्षेत्र में परिश्रम है थोड़ा, हालाँकि भागदौड़ भी रहेगा, लेकिन कार्य क्षेत्र में परिश्रम से भी सफलता बढ़ी हुई है। इस समय हो सकता है अपना वाहन लें या वाहन का सुख बढ़ेगा, कहीं घूमने फिरने जाएँगे और कारोबारी भाइयों के लिए ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि ये समय है आपकी तरक्की का, जो करेंगे उसी में सफलता प्राप्ति होगी। कुंभ राशि। और हाँ, मकर वालों, आपके लिए खासकर ग्रहण के वक्त आप ओम आदित्य नमः का जप जरूर करें, आपके लिए अच्छा है। कुंभ राशि, देखिए आपका मन बहुत प्रसन्न रहेगा, कला संगीत के प्रति आपका रुचि बढ़ेगा, रुझान बढ़ेगा, घर का माहौल बहुत खूबसूरत होगा, मन प्रफुल्लित रहने से हर कार्य में मन लगेगा, आपका पारिवारिक जीवन सुखमय है। थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और पढ़ाई लिखाई पर भी फोकस बनाए रखें, किसी भी तरह का जिसके कारण की व्यवधान ना आए। तो पारिवारिक जीवन तो बढ़िया है, बस आपको पढ़ाई लिखाई पर फोकस बनाए रखना है, खासकर जो विद्यार्थी हैं, समय अच्छा चल रहा है। ग्रहण के वक्त आपको न, आप या तो गायत्री मंत्र का जप करें या नमः शिवाय का जप करें, आपके लिए दोनों ही अच्छा है। मीन राशि, बातचीत में संतुलन बनाए रखने की आवश्यकता है, हालाँकि अपनों का सपोर्ट मिलेगा, मित्र के सपोर्ट से कारोबार का प्रस्ताव भी मिलेगा और कारोबार में आपका वृद्धि होगा, लाभ के अवसर मिलेंगे। थोड़ा सा स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा क्योंकि मन की अशांति दिख रही है। ग्रहण के वक्त गायत्री मंत्र का जप करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा और साथ ही कूल रहने का प्रयास करें, ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ों को खींचे मत, जितना ज़्यादा शॉर्ट करेंगे, कम करेंगे, उतना ही बेहतर होगा। तो हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, शेयर।